हलो विवर्स, हर्दी कुकिंग लब में सागत है आपका, आज की वीडियो में हम गुजराती फरसान बनाने वले हैं, गुजरात की बहुत ही फेमस फूड आइटम और बहुत ही फेमस फरसान है मेथीना गोटा, वो आज हम बनाएंगे, आज हम जो ये मेथीना गोटा बनाएं तो बिना स्किप की ये वीडियो को एंड तक देखेगा तो चलिए अब जल्दी से मेती का गोटा बनाना शुरू करते हैं वैसे देखा जाए तो मेती की बाची इसे विंटर के दो से तीन में ही नहीं अच्छी आती है तो मैं मौनसुन में ही सुखी हुई बाची यूज करती हूँ विंटर में जो मेति के बाची आती है उसके पत्ते इस तिरह से निकालके उसे चाओं में ही इस तिरह से पंखे के नीचे सुखा देना है और फिर इसे डिप फ्रिजर में स्टोर करके रखना है और मैंने जो आगे सीकरेट इंग्रिडन्स की बाथ की थी वो है ये अजवाइन के पत्ते ये अजवाइन के पत्ते इस तरह से वाश करके इससे छूटा-छूटा काट के फिर इसके जो बेसन होता है उसमें डालके इसे बनाना होता है इसका टेस्ट सच मानिये मेति के कोटे म अगर आप शावाइन के पत्ते में बहुत करा अगर अगर आप मेरी चैनल को देक रहे हैं आपको मेरी रेशिपी स्वेपीज़ कर लीजेगा और बेल आइकन को भी साथ में क्लिक किजेगा ताकि जब भी ऐसी न्यू और यूनिक रेसिपी मैं आपके लिए डालो वो चैनल पे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले हेल्दी कुकिंग लेप को आप अप फेस्बूक और हिस्टाग्राम पे भी फॉलू कर सकते है देखिए पत्ते भी मैंने साफ कर दिये है और मेती की बाजी भी मैंने दो बार वाश कर ली है अब मेती के घोटे का बैटर बनाने के लिए मैंने आप ए बन अन्हाफ कप बेसन लिया है बेसन को हमैसा छान के लीजे ताकि इसमें गुटली न रहे अब इसमें हाफ कप मक्की का बारिक वाला अटा आता है जिसे हम रोटी बनाते हैं बो लेना है अब इसमें बन फोर्थ कप राइस प्लोर डालेंगे यानि की चावल काटा एकदम बारिक वाला लेना है बन फोर्थ कप सूजी डाल देंगे सूजी, मक्की काटा और चावल काटा डालने से इसमें एकदम अच्छा क्रिस्पी पनाएगा अब हाफ कप मेति के वाजी दूली हुई डाल देंगे और जो अजवाइं के पत्ते हमने साफ करके रखे थे ये बोर डाल देंगे अब इसमें सारे मसाले डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे बन फोर्थ टीस्पून हल्दी बन टेबल स्पून पीसी हुई सक्कर डालेंगे अगर आप मिठा पसंद नहीं करते है तो स्किप कर देजे बन टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे बन टेबल स्पून लाल मिरज पाउडर हाफ टेबल स्पून गरम मसाला डालेंगे और हाफ कप इसमें खट्टा वाला दई डालेंगे दई यहाँ पर खट्टा वाला यूज किजी तो यहाँ पर जो आपका मेथी का गोटा है उसमें टेस्ट अच्छा आएगा और यह एकदम अंदर से जालीदार बनेंगे अगर आप खट्टा वाला दई लेंगे तो अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप मेरी रेसिपी और चैनल को कंटीनू फॉलो कर रहे है और आपको मेरी रेसिपी फसंद आ रही है तो रेसिपी से जुड़े हुए आपकी जो भी ओपिनियन है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में यूट्यूब में जरूर बताईए रेसिपी और वीडियो से जुड़े हुए आपकी जो भी ओपिनियन रहे होंगे उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मुझे कहाँ चेंज लाना है मेरे रेसिपी और वीडियो में वो मुझे पता चलेगा तो अगर आप मेरे रेसिपी फॉलो कर रहे हैं तो रिक्वेश्ट है मेरी कि यूट्यूब पे जाके नीचे कमेंट बुक्स में कमेंट जरूर कीजे इस तरह से थोड़ा-thोड़ा पानी डाल के बैटर दयार करना है एकदम साथ में सारा पानी नहीं डालेंगे अगर आप साथ में सारा पानी डाल देंगे तो इसमें गुट्लिया भी पढ़ जाएगी और आपका जो बैटर है वो बहुत ही पतला पढ़ जाएगा इसलिए बेटर में पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालिए जरूरत के इसाब से और आगे मैं आपको वीडियो में जैसी कन्सिस्टंसी बताती हूँ ऐसी कन्सिस्टंसी हम बेटर की रखेंगे दिखिए इस तरह की बैटर की consistency रखनी है इसे ज़्यादा पथला नहीं करेंगे वरना जो मीधी के गोटे है वो प्रॉपर गोल नहीं बनेंगे अब इसे हम कम से कम 15-20 मिनिट के लिए रेश्ट करने देंगे 20 मिनिट के पास बैटर को चेक करेंगे अब इसमें 1-4 टीस्पून खाने का सॉड़ा डालेंगे यानि कि बैकिंग सॉड़ा और इसमें 1 टेबल स्पून निबू का रस्ट डालेंगे अगर आपका दहीं बहुत ज्यादा खटा है तो आप निबू का जूस नहीं डालेंगे ये तो भी चलेगा इन सबको अच्छे से बैटर में मिक्स करना है निबू का जूस और सॉड़ा डालके इसे 2 मिट के लिए अच्छे से फैटेंगे ताकि हमारे जो मेथी के गोटे है उसमें अंदर जाली अच्छी पड़े ये वाले स्टेप से ही आपके मेथी गोटे एकदम जाली दर और सॉफ्ट बनेंगे अब मेथी के गोटी को फ्राइ करेंगे जिसके लिए मैंने आपे ओईल पहले से गरम रख दिया था यहाँ पे ओईल को मीडियम गरम रखना है बहुत ज्यादा गरम नहीं अगर आपका तेल बहुत ज्यादा गरम होगा तो जैसे ही आप ओईल में इस तरह से गोटे डालेंगे वो तुरन ही जलने लगेंगे और दूसरी बात कि गोटे अपचर्प डाले बैटर इस तरह से तब हाई फ्लेम पे डाले और उसके बार फ्लेम को स्लो कर दे कड़ाई में आपको लगे कि यहाँ पे साथ या आठ गोटे डालने की जरूरत है वहाँ पे सिर्फ छै और साथ ही डाले बहुत ज्यादा गोटे इसमें मर्ट डालिए देखिए इस तरह से इसे अब मीडियम टू स्लो फ्लेम पे हिलाते हुए फ्राइ करेंगे कंटीनु इस तरह से हिलाते रहेंगे ताकि मेथी के गोटे हर तरफ से अच्छे से फ्राइ हो और बहार से क्रिस्पी और अंदर से एकदम जालेदार और सॉफ्ट बने लोकवाईस ही लग रहा है ने एकदम टेश्टी और यम्मी ऐसी और भी बहुत ही यम्मी रेसिपी के लिए मेरी चैनल को सब्स्राइब जरूर कीजिए देखिए बहार से एकदम इस तरह से गोल्डन ड्राउम हो जाए फिर हम इसे निकाल लेंगे ओल में से अब इसी तरह से मेथी के गोटे सारे फ्राइ कर लेंगे जनरल जो मेथी के गोटे गुजात में मिलते है उसमें जो मरी आते है वो डालते है यानि कि ब्लैक पेपर ब्लैक पेपर पावडर की बात नहीं कर रही हूं ब्लैक पेपर जो खड़े वाले आते है वो मुझे नहीं पसंद इसलिए मैंने यह आपे नहीं डाले है अगर आप चाहे तो इसमें वन टीस्पून डाल सकते है तिक इसी तरह से सारे मेथी के गोटे फ्राइकर के ले लेने है आज की वीडियो में जो मैंने आपको दो-तीन स्टैप बताया है वो अगर आप अच्छे से फॉलो करेंगे तो आपके मेथी के गोटे भी बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनेंगे और इसमें अजवाइन या तो फिर अजवाइन के पत्ते डालने से इसका टेस्ट इतना अच्छा आता है कि आपके हाथ के जो भी मेथी के गोटे खाएंगे वो आपके तारिफ करते नहीं धखेंगे दिखेंगे दिख रहा है ना बाहर से एकदम क्रिस्पी ये अंदर से भी इतने ही सॉफ्ट है देखें मैं आपको तोड़के दिखाती हूँ आगे इस कर्मा कर्म मेथी के गोटे चाय और उसके साथ इमली की चटनी या तो फिर कैचप बहुत ही टेश्टी लगते है ये पारिस की सीजन चली जाए इससे पहले मेरी इस रेसिपी से एक बार मेथी के गोटे ज़रूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत बहुत पसंद आएंगे और इस रेसिपी से जोड़े हुए आपके ओपीन और क्वैरी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताईए और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इससे लाइक करके आगे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए